सभी भाइयों को नमस्कार, फिर से स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel Dalsingh dairy farm पे। जो भाई नए जुड़े हैं तो एक बार वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो के पास लगे घंटी का बटन भी दबा दें ताकि आने वाली वीडियोस के आपको सब भाइयों को नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो आज मैं जो वीडियो आप सबके सामने लाया हूँ, एक गाभण झोटी जो अभी तीसरी बार बच्चा देने वाली है। तो झोटी बहुत ही शानदार और बहुत ही अच्छे रिकॉर्ड की ये झोटी है। तो अडर क्वालिटी और थनों की क्वालिटी से आप अंदाज़ा लगा ही सकते हैं कि झोटी बहुत ही शानदार है। तो पुट्ठे की चौड़ाई भी बहुत ही कम मिलेगी इस तरह की झोटी की, हाइट लेंथ बहुत ही अच्छी झोटी की, पूरी ब्लैक जेड पूछ। तो भाई ये कल ही अपने फार्म पे आई थी, तो आज सुबह की जो वीडियो मैं आप सब भाइयों के सामने ला रहा हूँ। तो भाई झोटी का जो सेकंड टाइमर का जो दूध का रिकॉर्ड है वो भी बहुत ही अच्छा रिकॉर्ड है। सेकंड टाइमर का जो झोटी का दूध का रिकॉर्ड है वो है भाई बाईस किलो बता रहे थे मालिक, गांव में रिकॉर्ड करवाया था। तो फर्स्ट टाइमर भी सत्रह अठारह किलो दूध फर्स्ट टाइमर ने दिया था इसने। तो इस ब्यांत भी अभी जैसे दस दिन ब्याने में अभी शेष हैं, देख सकते हैं अभी। तो जो ब्यांत के टाइम की जो वीडियो है वो भी मैं आपके सामने लाऊंगा। तो उस वक्त तक झोटी का जो ऑर्डर है बहुत ही शानदार हो जाएगा और थनों में भी फैसला बहुत अच्छा हो जाएगा अगले पिछले सभी थनों में। तो जिस हिसाब से अभी झोटी ऑर्डर निकालने लग रही है और जो पहले का रिकॉर्ड उस हिसाब से झोटी ने दूध देना चाहिए भाई चौबीस पच्चीस किलो तो आराम से निकालना चाहिए। बाकी भाई ठीक ठाक ब्याज जो है उसके बाद ही जैसे ब्याने के बाद पता लगेगा कि झोटी कितना पीक पॉइंट पकड़ पाती है। तो अभी भाई झोटी सेल के लिए भी है, ऐसा नहीं है कि सेल के लिए नहीं है। तो जो सेल के बारे में वो तो जब झोटी का ब्याह दस दिन बाद जो इसकी कीमत है मैं आपको बता पाऊँगा, क्योंकि भाई जब भी पता लगेगा कि झोटी के ऊपर क्या रूप आता है।
तो देख सकते हैं बिल्कुल दोहरे मुठिया थन, पूरी हाइट लेंथ की जोटी, सींग की क्वालिटी भी बहुत ही बढ़िया। लोटों पे दोनों तरफ नस भी बहुत अच्छी है जोटी का। देख सकते हैं बिल्कुल खुले अडर की जोटी। नसें देख, नसें बहुत ज़्यादा है लोटे पे दोनों तरफ। पूंछ भी बहुत अच्छी, बिल्कुल ब्लैक जेड। अपने इस बुल की हाइट बहुत ज़्यादा है, पाँच आठ की हाइट है इस बुल की। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं जोटी इसके साथ कैसी दिख पा रही है। तो भाई वीडियो अच्छी लगी हो तो सब भाइयों का वीडियो आखिर तक देखने के लिए धन्यवाद। तो शेयर एंड सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर करें ताकि मैं और भी अच्छी अच्छी चोटियों की वीडियो आप सब भाइयों के सामने लाता रहूँ। तो ठीक है, सभी भाइयों को नमस्कार भाई।